जन्ता दल उनाइटेट ने आज बिहार में दलितों को अपने पक्ष में गोलबंद करने के लिए भीम संसत का आयोजन किया और इसी बहाने मुख्यमंत्री नितीज कुमार ने टोला सेवकों को ले करके भी एक बड़ा ऐलान किया है टोला सेवक जो मुख्यमंत्री नितीश कुमार के बिहार में मुख्यमंत्री बनने के बाद से शुरू हुई एक ऐसी कहें कि योजना है जिसमें बिहार के हर एक अलग अलग गाओं में टोला सेवकों की नुक्ति की गई है तो उन सब को ले करके आज नितीश कुमार ने उनकी वेतन ब्रिद्धी पर बड़ी बात कही है दसर नितिश कुमार ने कहा है कि बिहार में जितने भी टोला सेवक हैं वे उन तमाम टोला सेवकों के वेतन में आगे आने वाले समय में बड़ी ब्रिद्धी की जाएगी और मौझूदा समय में टोला सेवकों को जो करीब 22,000 और आपकी नौकरी उसी तरीके से सुरक्षित है जैसे किसी एक सरकारी कर्मी की होती है और इतना ही नहीं अगर आपको अपने वेतन को ले करके किसी प्रकार की चिंता है तो हम लगातार आपके वेतन में समय समय पर ब्रिद्धी करते रहे हैं किसी दौर में आपका वेतन का पर फैसला लेगी। जा रहा है कि लोकसवा चुनाओं के पहले तमाम वैसे लोगों को खुश करने की नितीज जो मुहिम चला रहे हैं उसमें टोला सेवक काफी अहम हो सकते हैं और उनके वेतन को लेकर कि अब नितीज ने बड़ा एलान किया है कि जल्द ही जो वैसे टोला सेवक इनको 22,000 रुप में रखा है आई कहां है मंत्री जी तो राव यह मंत्री बना है जानपे नहीं करते हो भजो सब सरकारी है वो लोग तो पता नहीं है वो सब को सरकारी हमने दे दिया है और कितना पैसा दे रहे हैं आज जितना दे रहे हैं अब अगले साल और बढ़ा देंगे उनका तो चु लोगों के लिए कित्रा खुशी है सबको आप जानते हैं कि विकास मित्र के मान दे को तो जो बता दिया आपको हम विकास मित्र वाले को तो 13,700 था 25,000 कर दिया तोला सिवक तालिमी मरकद को 22,000 कर दिया